नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon, और इस वीडियो में हम जानेंगे gallbladder के फंक्शन के बारे में। gallbladder एक स्मॉल pear-shaped ऑर्गन है जो हमारे liver के निचले हिस्से से जुड़ा रहता है। liver में जो bile जूस बनता है वो दो पाइप्स के थ्रू, एक कॉमन पाइप जिसे हम common bile duct के नाम से जानते हैं, उसके थ्रू हमारी छोटी आंत में जाता है। gallbladder का काम है इस जूस को स्टोर करना और जब हम खाना खाते हैं उसके बाद इसे आंत में रिलीज़ करना। gallbladder एक सिस्टिक डक्ट के नाम से एक डक्ट के थ्रू सीबीडी के साथ अटैच रहता है, जैसे कि आप इन पिक्चर्स में देख सकते हैं। जिस समय हम खाना नहीं खा रहे होते उस समय सीबीडी का जो ओपनिंग है आंत के अंदर वो क्लोज रहती है और bile gallbladder के अंदर ट्रांसफ़र होता रहता है और उसमें स्टोर होता रहता है। जब हम कुछ खाते हैं उसके बाद कुछ हार्मोन्स के असर की वजह से ये स्फिंक्टर जो छोटी आंत में खुल रहा है वो ओपन हो जाता है और gallbladder की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ये bile छोटी आंत में चला जाता है और हमारे खाने के साथ मिक्स होकर उसको डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। लेकिन इस सिस्टम में प्रॉब्लम यह है कि हमारा liver लगभग आधे लीटर से लेकर एक लीटर यानी 500 से 1000 एम एल तक का bile हर रोज़ बनाता है, जबकि gallbladder की कैपेसिटी 50 टू 100 एम एल ही होती है। इसका मतलब यह है कि gallbladder को इस bile को कुछ हद तक कॉन्सेंट्रेट करना पड़ता है, उसमें से पानी सोखना पड़ता है ताकि वो bile को गाढ़ा कर कर अपने अंदर स्टोर कर पाए। किसी कारण अगर ये bile ज़रूरत से ज़्यादा गाढ़ा हो जाए यानी इसकी कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो जाए तो फिर gallbladder में gallstones बनने लगते हैं और एक बार ऐसा होना शुरू हो जाए तो फिर एक स्टोन के ऊपर और स्टोन बनना या उस स्टोन का बड़ा होना बहुत ईजी हो जाता है और ये प्रॉब्लम बढ़ती ही जाती है। gallbladder में डिफरेंट कंडीशंस की वजह से भी स्टोन बन सकते हैं, जैसे कि gallbladder के अंदर कोलेस्ट्रॉल का ज़्यादा होना। किन्हीं कंडीशंस में अगर gallbladder के अंदर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा सिक्रेट हो रहा है तो कोलेस्ट्रॉल स्टोन बन जाते हैं जो यूजुअली वाइट या yellow कलर के होते हैं। अगर gallbladder में बिलीरुबिन की क्वांटिटी ज़्यादा है, बिलीरुबिन खून के टूटने से बनता है और किसी कारण अगर ब्लड ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो रहा है बॉडी में, तब भी ये gallbladder के अंदर बिलीरुबिन स्टोन्स बन सकते हैं जो कि डार्क कलर के होते हैं, डार्क ब्राउन या डार्क ग्रीन कलर में ये स्टोन देखे जाते हैं। लास्टली अगर gallbladder एम्प्टी नहीं हो पा रहा है किसी कारण से, यानी कि वो सिकट नहीं पा रहा है, तब भी gallbladder के अंदर bile का स्टेसिस होने की वजह से ये स्टोन्स बन सकते हैं। gallbladder होने के कई सारे रिस्क फैक्टर्स हो सकते हैं, जिनमें कि एक है फीमेल होना, क्योंकि gallbladder फीमेल्स में मेल्स के बजाय ज़्यादा कॉमन है। उनकी एज थर्टी फोर्टी के अराउंड होना, इन केसेस में भी ये ज़्यादा कॉमन है। प्रेगनेंसी होना, ओबेसिटी होना, सीडेंटरी लाइफस्टाइल होना, खाने में कोलेस्ट्रॉल का ज़्यादा होना, ऑयल का ज़्यादा होना, फाइबर का कम होना, आपकी फिज़िकल एक्टिविटी कम होना, ये सब कारण हो सकते हैं gallbladder होने के। इनके अलावा कुछ बीमारियां जैसे डायबिटीज़, सिकल सेल एनीमिया या अगर पेशेंट बर्थ कंट्रोल पिल्स ले रहे हैं या किसी कारण बहुत रैपिड वेट लॉस कर रहे हैं तो इनमें भी gallbladder में स्टोन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। हम क्या कर सकते हैं gallbladder के स्टोन्स को प्रिवेंट करने के लिए? हेल्दी खाना खाइए, अपना वेट अच्छा मेंटेन कीजिए, वेट ज़्यादा है तो उसे स्लोली लूज़ कीजिए। बहुत रैपिड वेट लॉस से भी gallbladder में स्टोन हो सकते हैं। बहुत ऑयली या बहुत हाई कोलेस्ट्रॉल वाला खाना ना खाइए। तो हम क्या कर सकते हैं gallbladder के स्टोन्स के रिस्क को कम करने के लिए? एक हेल्दी खाना खाइए, खाने को फाइबर रिच रखिए, उसमें कोलेस्ट्रॉल और फैट की क्वांटिटी कम रखिए, अपना लाइफस्टाइल अच्छा रखिए, एक अच्छी फिज़िकल एक्टिविटी का रिजीम रखिए। और अगर आप ओबीज़ हैं तो धीरे धीरे वेट लूज़ कीजिए। रैपिड वेट लॉस से भी gallbladder में स्टोन बनने का रिस्क बढ़ता है। gallbladder स्टोन के वजह से क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं? पहले अगर ये स्टोन आपके gallbladder की नेक में फंस जाए तो सिवियर पेन हो सकती है। ये पेन कुछ घंटों से लेके कई दिनों तक स्टे कर सकती है, डिपेंडिंग अपॉन कि ये स्टोन वापस निकल कर gallbladder के अंदर आ गया है या वहीं फंसा हुआ है। इसके बाद अगर ये रिलीफ नहीं होता है तब gallbladder के अंदर प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से उसकी वॉल काली पड़ सकती है, उसमें गैंग्रीन हो सकता है, इवन वॉल रप्चर हो सकती है जिसे हम परफोरेशन के नाम से जानते हैं, और तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती है और जानलेवा भी हो सकता है। अगर ये स्टोन gallbladder से स्लिप होकर मेन सीबीडी यानी common bile duct में स्लिप हो जाता है तो सीबीडी की ब्लॉकेज की वजह से जॉन्डिस हो सकता है, जिससे कि एक और ऑपरेशन करवाना पड़ सकता है जिसे हम ईआरसीपी के नाम से जानते हैं, ये स्टोन निकलवाने के लिए। यही स्टोन अगर नीचे पैंक्रियाटिक डक्ट पे हिट करता है तो उससे पैंक्रियाटाइटिस नाम की बीमारी हो सकती है, जो माइल्ड से लेकर बहुत सिवियर हो सकती है। माइल्ड में आपको कुछ पेन रहेगा, लेकिन जैसे जैसे पैंक्रियाटाइटिस की सिवियरिटी बढ़ती जाती है ये जानलेवा भी हो सकता है। सो आई होप कि ये वीडियो देखकर आपको gallbladder के फंक्शन और gallbladder stones की वजह से आने वाली प्रॉब्लम्स के बारे में आइडिया लगा होगा और आप अपना इलाज एक बेटर ढंग से करवा पाएंगे। Thank you.